Hello and welcome students, welcome to U K S S C Cracker. So Kendriya Vidyalaya में teachers की नई वैकेंसी निकली है जो कि डिफरेंट पोस्ट के लिए, जिसमें P G T, T G T, P R T, computer instructor, sports coach, nurse, yoga instructor और काउंसलर। ठीक है, तो इसमें हम क्या क्या एलिजिबिलिटी है, कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए ये जो पोस्टें हैं वो निकली हैं और किस तरीके से आपको फॉर्म जो है अप्लाई करना है। ठीक है, तो कंप्लीट वीडियो रहेगी, हर एक इंस्ट्रक्शन मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा किस तरीके से आपको जो है फॉर्म फिल करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये पोस्ट ग्रेजुएट teachers की है, जिसमें Hindi, English, maths, physics, chemistry, biology, computer science. ठीक है, तो ये है। इसके बाद है, ठीक है, ट्रेनिंग ग्रेजुएट teachers, ठीक है, टी जी टी की है इसमें वैकेंसी, इसमें भी सेम रहेगा, Hindi, English, Sanskrit, maths, science, social science. ठीक है, then इसके बाद है आपकी पी आर टी टीचर। ठीक है, प्राइमरी teachers की इसमें वैकेंसी है और इसमें आपका अभी सब्जेक्ट नहीं बताया है। ठीक है, तो इसमें आपको मैं क्लियर कर दूंगा क्या क्या चाहिए। और स्टाफ नर्स की है, मेडिकल डॉक्टर की है, ठीक है, गार्जियन काउंसलर की है, then computer instructor, ठीक है, then आपकी क्लासिकल डांस, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी और इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक, स्पोर्ट्स कोच और योगा टीचर। ठीक है, तो क्या क्या इसमें आपको क्वालिफिकेशन चाहिए वो मैं आपको अब डिटेल में बताता हूँ। ठीक है, तो ये पोस्ट आपकी रहने वाली है teachers काउंसिल केंद्र विद्यालय। ठीक है, तो केंद्र विद्यालय की ये पोस्ट रहेगी और इसमें क्या है आपका पोस्ट ग्रेजुएट। ठीक है, अगर आप पी जी टी teachers के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट आप होने चाहिए। ठीक है, और ठीक है, और N C E R T in the concern subject, मतलब आपका जो सब्जेक्ट है वो एन सी ई आर टी subjects होनी चाहिए, या आपका और लगा है ना तो या आपका क्या होता है मास्टर्स डिग्री फ्रॉम यूनिवर्सिटी। ठीक है, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट आपकी क्या होनी चाहिए, परसेंटेज होनी चाहिए। और पी जी टी आप किस में होनी चाहिए, इंग्लिश में, Hindi, maths, physics, chemistry, biology, ठीक है, जूलॉजी। और सेकंड पॉइंट देख लीजिए, b.ed होनी चाहिए, ठीक है, और रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। तो आपका हिंदी और इंग्लिश में आपको टीचिंग भी आनी चाहिए। Then आप देख लेते हैं टी जी टी, ठीक है, ट्रेनिंग ग्रेजुएट टीचर, तो इसमें आपकी जो स्ट्रीम रहने वाली है वो है आपकी, ठीक है, तो इसमें भी आपको एन सी ई आर टी से आप क्वालिफाई होनी चाहिए। Then आपको, ठीक है, तो इसमें बैचलर्स इन डिग्री, तो फिफ्टी परसेंट जो आपकी परसेंटाइल होनी चाहिए वो सभी में मांगी गई है, फिफ्टी परसेंट से ऊपर ही आपकी जो है ग्रेजुएशन में मार्क्स होनी चाहिए। Then इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं English, Hindi, S S T, science, ठीक है, संस्कृत, मैथ्स, तो इसमें आप देख सकते हैं English as a subject in three years, तो तीन ईयर्स आपके सब्जेक्ट होनी चाहिए और संस्कृत, ठीक है, सभी में आप देख सकते हैं। तो इसकी पी डी एफ जो है मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से जाके भी आप देख सकते हैं। तो इसके बाद आप देख सकते हैं primary teacher, तो इसमें आपका टेंथ ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट से अबव मार्क्स होने चाहिए। Then आपके पास या तो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए, b.ed या डी एल एड होगा, ठीक है, वो भी चल जाएगा। और pass from central teacher eligibility test, तो टी, ठीक है, सी टेट आपका कंप्लीट, मतलब आप क्वालिफाई होने चाहिए सी टेट में। और then आपको, ठीक है, तो इस तरह का आपका ये रहने वाला है। तो कंप्यूटर की आपको बेसिक नॉलेज भी होनी चाहिए। Then ये स्टाफ नर्स की है recruitment, तो इसमें सेम रहता है आपका डिप्लोमा और नर्सिंग ये होना चाहिए। ठीक है, तो ये मेडिकल डॉक्टर की गाइडेंस, ठीक है, ये आपकी वैकेंसी रहने वाली। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का भी आपका बीटेक होना चाहिए, बी सी ए होगा, ठीक है, एम एस सी होना चाहिए कंप्यूटर से, तो ये आपकी बी एस सी की हो गई। ठीक है, तो then आपके म्यूजिकल, ठीक है, इंस्ट्रक्शन, तो इसमें भी आपका बैचलर्स ऑन डिग्री किसमें होनी चाहिए, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक में होनी चाहिए। स्पोर्ट्स कोच की है वैकेंसी और योगा इंस्ट्रक्टर, तो ये आपकी पूरी वैकेंसी की जो है डिटेल। अब आपको किस तरीके से फॉर्म फिल करना होगा वो मैं आपको बताता हूँ।
तो अप्लाई करने का जो फॉर्म रहेगा वो मैं आपको Description में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो आपको सिर्फ एक फॉर्म फिल करना है जिसमें आपको अपनी ईमेल आईडी, ठीक है, पोस्ट फॉर, ठीक है, जैसे कि अगर आप P P G T teacher या ठीक है या T T G T teacher, मतलब किसी के लिए भी अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर रहे हैं तो वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं पी आर टी टीचर करता हूँ डेमो के लिए, then आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है और नेक्स्ट करना है, ठीक है। तो मैं करके दिखाता हूँ आपको। Then आपको कैंडिडेट नेम्स, फादर या हस्बैंड नेम, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, और इसके बाद कैंडिडेट जो रेडी रेजिडेंस होता है, मतलब अपना पता लिखना है, कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है। Then आपके पास कौन सी क्वालिफिकेशन है और एकेडमिक्स, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन वो आपको बतानी है, ठीक है। तो इसके बाद प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन बतानी है, आपने b.ed करा है, डी एल एड करा है, जो भी करा है, ठीक है। इसके बाद आप टी ई टी क्वालिफाई हैं या नहीं है, ठीक है, तो ये भी आपको इन्फॉर्म करना होगा, ठीक है। इन ईयर्स, ठीक है, ये आपने कौन से ईयर्स में क्वालिफाई करा ये भी आपको बताना है, और किस स्ट्रीम से अगर आप हैं, ठीक है, आपके सब्जेक्ट्स क्या हैं ये आपको बताना है, और do you have working knowledge of computer, आपको कंप्यूटर का ज्ञान है नहीं है, ठीक है, राइटिंग एक्सपीरियंस है नहीं है, और एनी स्पेशल, ठीक है, अचीवमेंट्स, अगर आपके कोई स्पेशल अचीवमेंट्स है। इसके बाद आपको I agree पे क्लिक करने के बाद then आपको कुछ आंसर्स इसमें आप इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आप सबमिट कर देंगे, ठीक है। तो आपका जो फॉर्म है वो फिल हो जाएगा और इसमें देखिए, ठीक है, केंद्र विद्यालय की वेबसाइट में आप जाके चेक कर सकते हैं। तो इसका जो एक इन्फॉर्मेटिव जो नोटिफिकेशन है वो मैं आपको Description में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से जाके आप देख लेना। तो बाईस दिसंबर तक इसको करना है, तो उससे पहले आप कर लीजिएगा। उसमें फिर इसका इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, वो मैं फर्दर डिटेल आपको मैं Telegram Link में प्रोवाइड करा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।